दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है इनवैलिड आईडी फ़िल्टर के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे हमको बहुत सारा आईडीज़ दिया हुआ है इस एरे में, इसको ही हमको फ़िल्टर आउट करना है और इनवैलिड आईडीज़ को चेक करना है, ठीक है। इसके लिए मैं क्या करूँगा ना, एक इनवैलिड आईडी काउंटर लगाऊँगा जो कि मैं वैल्यू इनिशियलाइज़ करूँगा उसको ज़ीरो के साथ। चलो जल्दी से एक वेरिएबल बना लेते हैं इनवैलिड एंट्रीज़ नाम का, ठीक है। इनवैलिड एंट्रीज़ मैं इसका नाम रख रहा हूँ, तुम कुछ भी रख सकते हो। और मैं इसको इनिशियलाइज़ कर रहा हूँ ज़ीरो वैल्यू के साथ, क्योंकि हम अभी तक फ़िल्टर आउट नहीं किए हैं तो हम इसे इनिशियलाइज़ ज़ीरो ही से ही करते हैं, ठीक है। और उसके बाद मैं एक फ़िल्टर फंक्शन बनाऊंगा ताकि मैं ये जो एरे है यहाँ पर से मैं जो आईडीज़ है जो वैलिड नहीं है उनको फ़िल्टर आउट कर पाऊँ। तो फंक्शन बनाना एक गुड प्रैक्टिस है, ठीक है। मैं इस फंक्शन का नाम फ़िल्टर बाय आईडी रख रहा हूँ और एक item as a parameter pass कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये एरे से ईच आईडीज़ लेगा, उसे चेक करेगा। चेक करने का लॉजिक क्या होगा, चलो हम चेक करने का लॉजिक लिख लेते हैं। तो यहाँ पे एक मैं इफ़ कंडीशन लगा रहा हूँ और लिख रहा हूँ नंबर इज़ फाइनाइट और उसमें पास कर दे रहा हूँ आइटम डॉट आई डी. ये जो स्टेटमेंट है ना, ये स्टेटमेंट चेक करेगा हमारे जो आईडीज़ है वो फाइनाइट है या नहीं, ठीक है। ये जो फंक्शन हमारा जो है इस फाइनाइट वो चेक करता है कि जो हमारा आइटम जो आईडी पास कर रहे हैं वो फाइनाइट है या नहीं। और दूसरा क्या कंडीशन होगा, हमारे जो आइटम डॉट आई डी है नॉट इक्वल टू ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो कंडीशन होने से ही हम क्या रिटर्न करेंगे ना, ट्रू रिटर्न करेंगे, ठीक है। ये दो कंडीशन तुम अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, पहला और ये दूसरा। अगर ये दो स्टेटमेंट जो है हमारे ट्रू हो रहे हैं इफ़ के अंदर, तभी हम क्या रिटर्न करेंगे ना, हम ट्रू रिटर्न करेंगे। अगर मैं तुम नए हो फिल्टर फंक्शन के बारे में नहीं जानते तो मैं बता देता हूँ, फिल्टर फंक्शन आइदर ट्रू या फॉल्स रिटर्न चाहिए उसको वर्क करने के लिए, इंडिविजुअल एलिमेंट्स को रन कराने के लिए, ठीक है। जो कंडीशन तुम प्रोवाइड करते हो उसको रन कराने के लिए उसको आइदर ट्रू या फॉल्स चाहिए होता है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, अगर ये इफ़ कंडीशन फॉल्स हो जा रहा है तो हम समझ जा रहे हैं कि ये जो हमारा इनवैलिड आईडी है उस काउंटर को इंक्रीज़ करना है, क्योंकि अगर ट्रू रिटर्न नहीं हो रहा तो ये पक्का वैलिड एंट्री नहीं है, तो हम इनवैलिड आईडी काउंटर को जो है इंक्रीज़ कर दिए, ठीक है, बाय वन। उसके बाद हम क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे फॉल्स। तो इससे क्या पता चल जाएगा हमारा जो फिल्टर फंक्शन है कि ये जो हमारा आईडी जो ईच ईच आईडीज़ को चेक कर रहा होगा तो उसको पता चल जाएगा आइदर ट्रू रिटर्न हो रहा होगा या फॉल्स रिटर्न हो रहा होगा। तो इससे क्या होगा, हमारा फिल्टर फंक्शन प्रॉपरली वर्क कर लेगा, ठीक है। कहीं इनवैलिड तरीके से रुक नहीं जाएगा या अब्रप्ट तरीके से रुकेगा नहीं, ठीक है। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ रिजल्ट को स्टोर करने के लिए, A R R by I D, ठीक है। तो एक वेरिएबल बना लिया मैंने। यहाँ पे मैं क्या करूँगा ना, A R R dot filter call करूँगा और हमारा जो अभी फ़िलहाल के लिए हमने एक फंक्शन बनाया है जो कि फिल्टर बाय आई डी, उसको कॉल कर लूँगा, ठीक है।
यहाँ पे मैंने कॉल कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, फ़िल्टर फ़ंक्शन तो कॉल हो गया यहाँ पर। अब मेरे को पता चल जाएगा जो हमारा A R R by I D है वो वैलिड एंट्रीज़ का रिकॉर्ड रख रहा होगा। तो इसको मैं प्रिंट कर देता हूँ स्क्रीन पे। जैसे कि तुम देख पा रहे हो हमारे पास जो है वैलिड आईडीज़ आ चुके हैं, ठीक है। तुम देख पा रहे हो अपने स्क्रीन पे ये सारे जो है ये सारे वैलिड आईडीज़ हैं जो इस एरे से मिले हैं हमको, ठीक है। तो हमको ये सारे वैलिड आईडीज़ तो अब मिल गए। अब हमारे जो इनवैलिड आईडी कितने थे हमारे जो एरे में दिए गए थे उसका नंबर क्या था, तो हम उसको चेक करने के लिए हमारा इनवैलिड आईडी काउंटर का मदद ले सकते हैं, ठीक है। तो इनवैलिड आईडीज़ वही काम कर रहा था, मैंने तुम्हें पहले ही बताया था। इनिशियली ज़ीरो था, यहाँ पर इंक्रीमेंट हो रहा होगा, तो चेक कर लेते हैं कितने इनवैलिड एंट्रीज है, तो फाइव है। तो see you in the next video, like and share for more.